हाँ अस्सलाम स्टूडेंट्स जी तो अभी लास्ट टॉपिक को डिस्कस किया है Sales Promotion को और सेल्समैनशिप को, उसकी क्वालिटीज़ को डिस्कस किया हमने। अब हम डिस्कस करेंगे चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशंस के बेसिकली इसको हम इंट्रोडक्शन को देखते हैं। The channel of distribution means the route at which the goods transfer from producer to the customer और to the route. Channel of distribution से मुराद ये ली गई है कि किस तरह से एक जो प्रोड्यूसर है वो अपनी गुड्स को कस्टमर तक पहुंचाता है, कौन कौन से चैनल्स है जो यूज़ कर रहा है, कौन कौन सा रास्ता है जो यूज़ कर रहा है, वे क्या है, उसका रूट क्या है। इसका हम डेफिनेशन देखते हैं। डेफिनेशन में कहते हैं channel of distribution sometimes called a trade channels. A product is the route taken by the title to the goods as they move from the producer to the ultimate consumer और इंडस्ट्रियल यूजर। उसे कहते हैं चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब यहाँ पे ये लेते हैं, वहाँ उसे ब्रैकेट में भी लिखा हुआ है कि इसे हम ट्रेड चैनल्स कहते हैं। ट्रेड चैनल्स मतलब क्या है कि वो क्या क्या रास्ते हैं, वो क्या क्या तरीकाकार हैं जिनकी बेस के ऊपर बेसिकली आप चीज़ को अपनी बेच रहे होते हो। इसमें मेन पॉइंट्स क्या है? रूट, रास्ता। रूट से यहाँ बात ये आ, आ, मतलब ज़मीनी रास्ता सिर्फ नहीं होगा, वे क्या है, to move the goods, goods को मूव कैसे करना है एंड अल्टीमेट कस्टमर तक या कंज्यूमर तक आपने इसे पहुंचाना कैसे है। अब हम डिस्कस करते हैं इसकी काइंड ऑफ चैनल डिस्ट्रीब्यूशन में जो पहला है वो कहता है प्रोड्यूसर टू होलसेलर। प्रोड्यूसर से चीज जाती है होलसेलर को, टू रिटेलर, और फिर जाती है रिटेलर को, टू कस्टमर, और फिर जाती है कस्टमर को। एक तो रास्ता ये है चीज को बेचने का, आपको भी डिस्कस कर रहा है वो कि आप अपनी चीज जो प्रोड्यूसर है वो सबसे पहले किसको देगा, होलसेलर को, फिर होलसेलर किसको देगा, रिटेलर को, रिटेलर किसको देगा, कस्टमर को। इसके अंदर जो पढ़ है वो हम होम ट्रेड और ये जब मैं पीछे टॉपिक्स पढ़े थे होम ट्रेड का, फॉरेन ट्रेड का, उसमें जो डिटेल्स हम पढ़ के आए थे, अगेन हम डिस्कस कर लेते हैं कि ये चैनल ऐसे होता है कि प्रोड्यूसर पहले चीज़ें बहुत लमसम क्वांटिटी में बेचता है होलसेलर को, होलसेलर फिर उन चीज़ों को थोड़ी कम तादाद में किसको बेचता है, रिटेलर को, और रिटेलर तो फिर वो चीज़ें जो होती है वो अल्टीमेटली किसको बेच रहा होता है, कस्टमर को। एक तो तरीका कार ये है। तो दूसरा तरीका क्या क्या है, producer to retailer to customer. वो इसमें होलसेलर को उसने स्किप कर दिया है कि जो प्रोड्यूसर है वो चीज़ें बेचता है डायरेक्ट रिटेलर को और रिटेलर बेचता है कस्टमर को। ऐसा कब होता है? जो हमने पहले काइंड पढ़ी है वो तो काम तरीका अगर हम सब जानते हैं। दूसरे में देखें उसने होलसेलर को क्यों रिमूव किया है। Sometime a producer adopt his channel and supplies the goods directly to the retailer without involving any wholesaler. इस पे फायदा क्या हुआ है? देखिए फायदा ये हुआ है कि प्रॉफिट मार्जिन बढ़ गया प्रोड्यूसर का। पहले उसने जिस कीमत पे चीज होलसेलर को बेचती थी, होलसेलर अपना प्रॉफिट ऐड करके फिर बेचती थी रिटेलर को, तो प्रोड्यूसर ने उससे ज्यादा कीमत पे ही चीज बेच दी डायरेक्ट रिटेलर को, तो होलसेलर का बीच में से उसने प्रॉफिट रिमूव कर दिया, एलिमिनेट कर दिया। The profit of the wholesaler is saved in this channel, वही जो बात मैं आपको कह रहा हूँ। Retailer profit also increase and the control of producer on supply of the goods increase. इससे क्या होगा, रिटेलर का प्रॉफिट भी इंक्रीज हो जाएगा। एक तो चैनल ये है, लेकिन ये जो चैनल चेंज हुआ है ना, इसमें डिपेंड करता है प्रोडक्ट किस तरह की है, डिपेंड करता है आपका प्रोड्यूसर किस तरह का है, आप किस तरह के कस्टमर को डील कर रहे हैं, उस लिहाज से हम चैनल सेलेक्ट करते हैं। बस हम देखें अगर कोई ऐसी प्रोडक्ट है जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव प्रोडक्ट है, उसका सिलेक्टिव कस्टमर है, फिर तो प्रोड्यूसर जो होता है वो होलसेलर को रिमूव भी कर सकता है, बल्कि डायरेक्ट खुद कस्टमर को चीज़ें बेच सकता है, क्योंकि उसमें ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ेगी, स्पेसिफिक कस्टमर है, पता चल जाता है। लेकिन अगर तो आपकी चीज़ें ऐसी हैं जो कि बेसिक नेसेसिटीज ऑफ लाइफ है, रोज़मर्रा की रूटीन में यूज होने चीज़ें हैं, कस्टमर बहुत ज़्यादा तादाद के अंदर, तो फिर होलसेलर को ऐड करना पड़ेगा, रिटेलर को ऐड करना पड़ेगा। तो ये डिपेंड करता है किस तरह की प्रोडक्ट है और किस तरह का कस्टमर जो आप फेस कर रहे हैं। तीसरी तरीका आपको बता रहे हैं प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर। अब उसने होलसेलर को भी रिमूव कर दिया और उसने रिटेलर को भी रिमूव कर दिया, प्रोड्यूसर खुद ही डायरेक्ट ही कस्टमर को चीजें सोल्ड आउट कर रहा है। ऐसा आमतौर पे आमतौर पे उन उन प्रोडक्ट्स के साथ भी होता है जो कि कम प्राइस की हैं, मार्केट के अंदर बिक रही हैं, जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी की चीज़ें नहीं होती, लो क्वालिटी प्राइस गुड्स होती हैं जिनको प्रोड्यूसर खुद डायरेक्ट ही कस्टमर तक लेके जा रहा होता है। सब प्रोड्यूसर अडॉप्ट, ये एक मैंने एग्जांपल दी है, इसके अलावा अच्छी क्वालिटी की एग्जांपल भी आ सकती है। कोई ऐसी चीज़ है जो बहुत महंगी है जिसके लिए आपको सिर्फ डायरेक्ट ऑर्डर्स मिलते हैं कस्टमर से, लाइक वेपन इंडस्ट्री है दुनिया के अंदर, उसमें आपको होलसेलर्स या रिटेलर्स रिक्वायर्ड नहीं होते। जो वेपन इंडस्ट्रीज हैं वो डायरेक्ट ऑर्डर लेती हैं कंज्यूमर से, उनको चीज़ें बेच रही होती हैं। Some producers adopt the direct channel and they supply the goods directly to the consumer without any middleman. Generally, those goods, example दे रहा है, generally those goods are produced on small scale and sold directly to the customer. जो मैंने आपको एग्जांपल दिया स्मॉल स्केल की, लेकिन सिर्फ ऐसा नहीं होता, लार्ज स्केल पे भी ऐसा हो सकता है। मैंने वेपन इंडस्ट्री का एग्जांपल दी, उसमें भी हो सकता है। से डिसॉल्ट कंपनी है, इंटरनेशनल कंपनी है, ये ये जेट प्लेन बनाती है, वॉर जेट प्लेन जो आर्मी के होते हैं, तो आप उसको डायरेक्ट ऑर्डर देते हो क्योंकि ये एक नेशनल लेवल पे ऑर्डर्स होते हैं, कस्टमर नेशनल एक पूरा का पूरा मुल्क ही कस्टमर होता है, तो ये गवर्नमेंट ऑर्डर देती है तो वो डायरेक्ट वहां से चीज़ें परचेज कर सकती है। Producer through agent to wholesalers to the retailers to the consumers, जो नेक्स्ट हमें बताया वो बहुत अब बहुत सबसे मतलब लंबे तरीके से बता रहा है। अब इसने क्या किया है, प्रोड्यूसर पहले चीजें बेच रहा है एजेंट को, किसी मिडल मैन को, मिडल मैन फिर आगे चीजें बेच रहा है होलसेलर को, होलसेलर दे रहा है रिटेलर को, और फिर जा रही है कंज्यूमर तक। ये क्या होता है जी? According to this channel producers contact with the agents and pay the commission to them for selling the product. The agent supply the goods to the wholesaler who supplies to retailer, retailer supplies the goods to customer. अच्छा, ऐसा ये चैनल कब यूज होता है? आमतौर पर ये फॉरेन गुड्स पे होता है। आप एक मुल्क से दूसरे मुल्क में चीज़ें बेच रहे हैं, अब वहाँ के होलसेलर तक आपकी रसाई नहीं है, तो आप फिर वैसे भी बड़ी कॉम्प्लिकेशन होती हैं इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर। हम फॉरेन ट्रेड का पूरा चैप्टर पढ़ के आए हैं, तो उन कॉम्प्लिकेशन से बचने के लिए जो प्रोड्यूसर होता है, जो होस्टिंग कंट्री होती है, उसका जो प्रोड्यूसर होता है वो पहले एजेंट से रब्ता करता है, वो एजेंट के थ्रू दूसरी कंट्री में चीज़ें बिकवा रहा होता है, तो then फिर इसमें फिर ऐसा होता है कि साथ एजेंट्स इन्वॉल्व हो जाते हैं। आखिरी जो उसमें सेकंड हैंड सॉरी जो चैनल है उसमें producer through his own retail shop to customers. अच्छा, ये भी एग्जांपल है, वेरी गुड एग्जांपल कि प्रोड्यूसर देता तो रिटेलर्स को है, लेकिन उसकी अपनी ही रिटेल शॉप्स होती है, और कोई रिटेलर नहीं है स्पेसिफिक, खुद उस रिटेल शॉप की होती है, फिर आगे कस्टमर को बेच होती है। ऐसा कब होता है?
In this channel, if the producer is producing goods on the large scale and the production of this firm is good in market and then the establishes his own retail trader. Producer supplies the goods directly to those shops. Consumers can uh, purchase the female with these shops, purchase our goods from these shops at the specific price as compared to the market prices. अच्छा दोस्तों एग्जांपल दे रहा है कि ऐसा तब होता है कि जब आपका मार्केट में अच्छी गुडविल है, लोग आपको अच्छी तरह से जानते हैं, मतलब आपके प्रोडक्ट को अच्छी तरह से वेल नोन है, तो फिर आपको होलसेलर्स की और बाय रिटेलर्स की जरूरत नहीं है बेसिकली। अगर आपकी गुड मार्केट में वेल नोन है तो आप अपने ही शॉप से अरेंज करें, उससे क्या होगा कि आपको सारी कॉस्ट, सारा वो खर्चा बच जाएगा जो आपने पैसे कम करे थे होलसेलर को, होलसेलर ने पैसे कम करते रिटेलर को, वो दोनों बच के सारा प्रॉफिट होलसेलर का प्रॉफिट भी और रिटेलर का प्रॉफिट भी डायरेक्ट आ गया ओनर के पास, प्रोड्यूसर के पास। तो ये तब होता है जब आपकी मार्केट में चीज़ वेल नोन हो, आपको डिफरेंट असिस्टेंस की जरूरत नहीं है, आपको कोई सहारे की जरूरत नहीं है, होलसेलर की आपको जरूरत नहीं है, आपको रिटेलर की जरूरत नहीं है। आप जानते हैं कि मुझे लोग जानते हैं मेरी शॉप्स कहाँ पे है, ठीक है। ये स्पेसिफिक गुड्स के लिए इस तरह की एग्जाम्पल्स होती है। Producer through agent to retailer to consumer, ठीक है, आप होलसेलर को रिमूव कर रहे हो, एजेंट को हायर कर रहे हो, प्रोड्यूसर एजेंट को चीज़ बेचता है, एजेंट आके उसको बेचता है रिटेलर को और कंज्यूमर को। ये एग्जाम्पल में पीछे पढ़ा है। तो जो स्टूडेंट्स, ये आपका था Sales Promotion का फुल टॉपिक। इसमें हमने सबसे पहले Sales Promotion को डिस्कस किया कि प्रमोशन कैसे की जाती है, अपनी चीज़ को मशहूर कैसे किया जाएगा मार्केट के अंदर। फिर हमने डिस्कस किया उसकी टेक्निक्स क्या है, उसमें फ्री कूपन्स की बात हमने की, उसमें ट्रेडिंग स्टैम्प्स की बात हमने की, उसमें बोनसेस की बात हमने की, ठीक है जी। तो उसके बाद हमने डिस्कस किया सेल्समैनशिप को, सेल्समैन क्या होता है और सेल्समैन क्यों इंपॉर्टेंट है किसी फर्म के लिए, उसकी क्वालिटीज क्या है, हमने उसको डिस्कस किया। इसके बाद हमने लास्ट हमने डिस्कस किया इस चैप्टर का, वह है डिस्ट्रीब्यूशन आपके चैनल्स। तो ये चैप्टर हमारा वाइंड अप हो गया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर न्यू चैप्टर को हम डिस्कस करेंगे। I think so जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर होगा वो इंश्योरेंस के बारे में होगा चैप्टर। अल्लाह हाफिज़।